Pakistan ने अब एक और झूठा दावा किया है, जिसके तहत उसने कहा है कि मोदी सरकार ने उसे वार्ता का प्रस्ताव दिया था। ये बात पाकिस्तानी प्रधानमंत्री के सलाहकार moeedyusuf ने भारतीय मीडिया को दिए एक इंटरव्यू में कही है। साथ ही भारत से बातचीत से पहले 5 शर्तें भी रखी हैं। उन्होंने RAW पर आतंकवाद फैलाने का आरोप लगाया है। देखिए ये रिपोर्ट। भारत की ओर से कई बार Pakistan को सुधरने का मौका दिया गया, लेकिन Pakistan अपनी औकात दिखाना नहीं भूलता है। अब फिर भारत पाक के बिगड़ते रिश्तों के बीच Imran khan सरकार ने दावा किया है कि पिछले साल मोदी सरकार ने उसे बातचीत का न्यौता दिया था। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री Imran khan के राष्ट्रीय सुरक्षा पर सलाहकार moeedyusuf ने कहा कि Pakistan ने कश्मीर समेत सभी लंबित मुद्दों पर भारत के साथ सार्थक बातचीत शुरू करने से पहले 5 शर्तें रखी हैं। इसके साथ ही उन्होंने भारतीय खुफिया एजेंसी RAW पर Pakistan में आतंकवाद फैलाने का भी आरोप लगाया। Pakistan का ये दावा ऐसे समय में सामने आया है जब भारत ने स्पष्ट किया है कि बातचीत और आतंकवाद साथ साथ नहीं चल सकते हैं। दरअसल भारतीय न्यूज वेबसाइट the wire को दिए इंटरव्यू में मोईद ने कहा कि Pakistan भारत के साथ शांतिपूर्ण संबंधों का इच्छुक है और सभी मुद्दों को बातचीत के जरिए सुलझाना चाहता है। उन्होंने कहा कि भारत के साथ बातचीत शुरू करने से पहले Pakistan की 5 शर्तें हैं। मोईद ने 5 शर्तों के बारे में कहा कि भारत को कश्मीर के सभी राजनीतिक कैदियों को छोड़ना होगा, बंदी और रोक को हटाना होगा, गैर कश्मीरियों को बसने का अधिकार देने वाले कानून को खत्म करना होगा, मानवाधिकारों के कथित उल्लंघनों को बंद करना होगा और Pakistan में कथित आतंकवाद को बंद करना होगा। उन्होंने दावा किया कि हाल के दिनों में भारत की ओर से Pakistan को बातचीत के लिए संदेश मिले हैं। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद ये पहली बार है जब किसी पाकिस्तानी अधिकारी ने भारतीय मीडिया से बात की है। इमरान के सलाहकार ने भारत की खुफिया एजेंसी RAW पर Pakistan में आतंकवाद फैलाने का गंभीर आरोप लगाया। उन्होंने कहा, Pakistan के पास इस बात का सबूत है कि दिसंबर 2014 में पेशावर में हुए APS आतंकी हमले की साजिश RAW ने रची थी। मोइन ने कहा कि भारत ने Pakistan के पड़ोसी देशों के दूतावास का इस्तेमाल ग्वादर, चीनी वाणिज्य दूतावास कराची और पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज पर हमले के लिए किया। उन्होंने आरोप लगाया कि भारत ने 10 लाख डॉलर खर्च किए ताकि तहरीक तालिबान Pakistan के अफगानिस्तान में विभिन्न धड़ों में मर्जर हो जाएं। Pakistan झूठ बोलने से बाज नहीं आ रहा है। अब भारत ने Pakistan को वैश्विक स्तर पर आतंकवाद को लेकर लताड़ लगाई है और आतंकवाद के साथ बातचीत के लिए साफ इनकार कर दिया, तो वो इस तरह की बातें कर भारत की छवि बिगाड़ने की कोशिश कर रहा है, जिससे भारतीय प्रधानमंत्री को बदनाम किया जा सके।
पाक पीएम Imran khan अपने देश से आतंकवाद को खत्म करने में नाकाम रहे हैं। इसके लिए अब Pakistan पर FATF की काली सूची में जाने का खतरा मंडरा रहा है। वहीं दूसरी ओर Pakistan में पनप रहे आतंकवाद के खिलाफ भारत ने भी मोर्चा खोल दिया है और उसे वैश्विक स्तर पर कई बार लताड़ लगाई है, जिसके बाद अब बौखलाया Pakistan अपनी इज्जत बचाने के लिए इस तरह के झूठे दावे कर रहा है। इसी तरह की खबरें मैं आपके लिए लाती रहूंगी, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।